कोविट के बढ़ते मामलों के चलते लोगों को राहत दिलाने के लिए महेश बांसल परिवार की ओर से अनुठी पहल की गई है अनाज बंडी में स्थित शौप नंबर 6 महेश कुमार मोनिल कुमार फरम से करीब सवा लाख रपे के दवाईयों के साथ आज एक टीम रवाना हुई महेश बांसल के पुतर अंकित बांसल ने बताया कि कोविट 19 के दोर में जुरूरी है कि हम जूरत मंदों के काम है बांसल परिवार हमेशा समाज को समर्पित रहा है कोविट के बढ़ते मामनों के चलते हमने दवाईयां वितित करने का नेने लिया है आज इसी कड़ी में विभिन कामों में करीब सवा लाख रपे के दवाईयां वितित की जा रही है कोविट का दोर चल रहा है कोविट के दोर के करान लोगों को परिशानी हो रही है जो इस कोरोना की परिशानी से इसके लिए गावों के अंदर जंगा-जंगा हम दवाईयां वितित परने जाएगा तक्रिबन ये सवा एक लाग लेड़ लाग तक की दवाई है वही मागे भी जारी रहेगी जैसे जैसे इसकी कॉविट के दुरान जरूरत पड़ेगी